चलो आप ध्यान से सुनना, मैं आपको कुछ चीजें बता रहा हूँ, आप उनको एक मिनट, एक मिनट, हाँ आज नेटवर्क इशू है। चलो ध्यान से सुनना, अभी तक आपने क्या क्या पढ़ा सबको याद हो गया? आज अभी तक जो जो पढ़ाया वो सारी चीजें बच्चों आप सभी को क्लियर है? पहले ये बताओ आप सभी को सारी की सारी चीजें क्लियर है? अब हम पढ़ेंगे एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन का क्या सिग्निफिकेंट है, यानी कि एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को अगर मैं जीरो लूं, पॉजिटिव लूं और बच्चों निगेटिव लूं, तो अगर ये वाली चीजें मैंने एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को चेंज किया, यानी कि अगर मान लो किसी रिएक्शन में एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन जीरो है, एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन पॉजिटिव है और बच्चों एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन निगेटिव है, तो इसका इफेक्ट रेट पे कैसा होगा, ये चीजें हम पढ़ेंगे। यहाँ से क्वेश्चन आपको 2021 में आ सकता है, मैं बता रहा हूँ, यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। समझ में आया या नहीं बताओ, मैंने क्या बताया आप सबको समझ में आया या नहीं बोलो। इन सबका इफेक्ट रेट पे कैसा होगा तो सब एक बार देख लो, यहाँ से क्वेश्चन आने के चांसेस बहुत ज्यादा है। अरे आवाज ब्रेक हो रही है क्या? अब आ रही है क्या? हेलो, अब आवाज आ रही है? बोलो। अब आवाज आ रही है मेरी? एक बार मैसेज करके बताओ मुझे। नाउ इज इट क्लियर? मेरी आवाज क्लियर है? बोलो। हाँ अभी क्लियर है ना? ठीक है, बहुत अच्छी बात है। अब देखो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन अगर मैं पॉजिटिव लूं, एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन बच्चों अगर मैं जीरो लूं और एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन अगर मैं निगेटिव लूं, तो असल में इनका फैक्टर मतलब इनका रेट पे क्या इफेक्ट होगा, ये वाली चीज हम डिस्कस करेंगे ये वाले पार्ट में, तो थोड़ा ध्यान से सुनना। आप सबसे पहले ये देखो सर, आपका जो रेट कांस्टेंट होता है ना, देखो यार अगर रेट कांस्टेंट, देखो आपको पता है बच्चों रेट होता है क्या, रेट होता है आपका के, ये होता है ना रेट, तो आप रेट को आपका के पे डिपेंड होता है, यानी कि मैं बोल सकता हूँ अगर रेट कांस्टेंट ज्यादा है तो आपका रेट भी ज्यादा आएगा। समझ में आया? डायरेक्टली रिलेशन है। किसी भी रिएक्शन के रेट को स्टडी करने के लिए मैं पहले भी बता चुका हूं कि अगर किसी भी रिएक्शन का रेट स्टडी करना है तो हम उसके रेट कांस्टेंट को स्टडी करते हैं। तो आप बोलोगे sir K is equal to A into E raise to minus, ध्यान देना ई रेस टू यहाँ पे बड़े इसमें लिख देता हूँ, के इज इक्वल टू बच्चों, K is equal to A into E raise to minus E A by R T, E A by R T. और ये भी देखो टेम्परेचर बढ़ाने के साथ, देखो यहाँ पे मैं कितनी सारी चीजें लेता हूँ। सबसे पहली कंडीशन तो टेम्परेचर बढ़ाने पे क्या, देखो यहाँ पे मैं लिख देता हूँ, देखो सबसे पहली कंडीशन तो टेम्परेचर बढ़ाने पे, टेम्परेचर बढ़ाने पे, टेम्परेचर मैं इंक्रीज ही कर रहा हूँ, ठीक है ना, टेम्परेचर बढ़ाने से, और उसके बाद सबसे पहले तो आपने टेम्परेचर बढ़ाया, बढ़ा रहे हैं उसका तो छोड़ दो, टेम्परेचर का इफेक्ट देख रहे हैं हम रेट कांस्टेंट पे। दूसरी बात, मान लो मैं एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को ले लेता हूँ निगेटिव, सबसे पहले तो ये देखो इसको पॉजिटिव लो या निगेटिव लो, तो आप बोलोगे सर मान लो इसको मैं निगेटिव ले लेता हूँ, मान लो इसको मैंने निगेटिव लिया, तो आप बताओ निगेटिव निगेटिव क्या हो जाएगा, जल्दी बताओ, बोलो मैसेज करके, तो आपका आ जाएगा सर अगर मैंने एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन को निगेटिव लिया, अगर मैंने इसको निगेटिव लिया तो आपका आंसर आ जाएगा sir A into E raise to E A by R T, यानी कि पॉजिटिव वैल्यू आ जाएँगी बच्चों, पॉजिटिव वैल्यू आ जाएँगी। और अब मुझे बताओ, ध्यान से सुनना, अगर ये वाली वैल्यू पॉजिटिव है, मान लो ये वाली वैल्यू मैं लिख देता हूं, सुनना, मान लो ये मेरी कौन सी वैल्यू बताओ, अगर मैंने एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन जो है, एक मिनट में क्या ले रहा हूँ, निगेटिव है ना, निगेटिव, अच्छा एक मिनट, हाँ थोड़ा सा रुक जाओ, हाँ ठीक है, बहुत अच्छे समझ में आया। अभी मैं भी थोड़ा सा ये देख रहा था, साइन का कंफ्यूजन था, अब होगा ये क्लियर। देखो energy of energy of activation हमारी पॉजिटिव आई, मान लो प्लस फाइव आ गई, ठीक, मान लो एक कंसिडर कर रहा हूं कि पॉजिटिव वैल्यू आ गई। अब अगर मैं टेम्परेचर को बढ़ाऊं तो अब मुझे बताओ टेम्परेचर मैंने सबसे पहले तो टेम्परेचर मैंने 10 लिया, उसके बाद टेम्परेचर मैंने 20 लिया, और बच्चों उसके बाद टेम्परेचर मैंने 30 लिया, तो मुझे बताओ टेम्परेचर बढ़ाने के साथ ये वैल्यू क्या हो रही है रे हमारी, ऊपर वाली वैल्यू क्या हो रही है टोटल, इनका रेशियो क्या हो रहा है, जल्दी बताओ, आप खुद भी खुद ब खुद बताओ, मैसेज करके बताओ। नहीं रे, टेम्परेचर बढ़ाने के साथ मुझे बताओ इनका जो आंसर आएगा टेम्परेचर बढ़ाने के बाद ये वैल्यू क्या आएगी आपकी, 50 by five, twenty by five, ten by five, value छोटे छोटे आएंगी ना, आपको समझ में आ रहा है। यानी कि टेम्परेचर बढ़ाने के साथ ई रेस टू में जो वैल्यू आएंगी वो कैसे आएंगी जल्दी बताओ, कम आएंगी। ये बात समझ में आई, बोलो अब। मतलब देखो अगर टेम्परेचर 50, यानी देखो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन मैंने फिक्स कर दी, चाहे देखो यहाँ पे तो प्लस आ रही है ना, देखो यहाँ पे कंडीशन क्या थी आप समझो इन चीजों को, एक एक चीज को समझो। देखो सबसे पहले तो मैं एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन क्या ले लेता हूं, निगेटिव ले लेता हूँ। तो आप बोलोगे सर निगेटिव और पॉजिटिव करके जो आंसर आएगा वो कैसा आएगा आपका? वो आंसर सर पॉजिटिव में आएगा एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन। जो भी एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन आएंगे वो पॉजिटिव रहेंगे टोटल। तो आप बोलोगे सर मान लो पांच है, मान लो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन पांच है, और अगर मैं टेम्परेचर को बढ़ाऊं, टेम्परेचर को बढ़ाऊं तो आपकी ऊपर वाली वैल्यू कम आएंगी, यानी कि ई रेस टू में जो पावर आएंगी वो कम आएंगी। और अगर सर ये वैल्यू वैल्यू कम आई तो आपका रेट भी क्या हो जाएगा, बोलो बच्चों रेट भी क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। समझे या नहीं समझे बताओ जल्दी से। ये वाली बात सबको हजम हुई, सबको अच्छे से समझ में आई, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट बात है, कुछ बच्चों को समझ में नहीं आता। जल्दी बताओ समझ में आया या नहीं, या वापस से बताओ बच्चों, वापस से बताओ क्या, बोलो जल्दी से। इधर देखो, इधर देखो, मैं वापस, आवाज तो आ रही है ना मेरी, वापस से बताओ, हाँ, एक बार वापस से बता देता हूँ। के इज इक्वल टू हमारा था A into E raise to minus E A by R T. अब आपने क्या किया बच्चों, इस ई ए की वैल्यू निगेटिव ले ली, तो आपको पता है निगेटिव निगेटिव हो जाएगा पॉजिटिव, तो ई रेस टू में ऊपर आ जाएगा एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन जो कि पॉजिटिव होगी अब, और नीचे आ जाएगा आर टी। यानी कि आपने क्या किया सर, एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन जब आपने निगेटिव ली, जब आपने निगेटिव ली तो ओवरऑल तो पॉजिटिव वैल्यू हो जाएगी। मान लो ये वैल्यू मेरी पांच है, प्लस फाइव है, ठीक है ना, प्लस फाइव, और अगर मैंने टेम्परेचर बढ़ाया दस से बीस किया, बीस से तीस किया, तो ओवरऑल रेशियो आपका घटेगा, यानी कि आपके ऊपर जो आंसर आएगा ना वो कम आएगा, ई रेस टू पावर में कम आएगा। अगर आपने टेम्परेचर बढ़ाया बच्चों, टेम्परेचर बढ़ाया, ई रेस टू पावर कम आएगा, और अगर कम आया तो आपकी के की वैल्यू भी क्या आ जाएंगी, कम आएगी, यानी कि रेट आपका क्या हो जाएगा बच्चों, घट जाएगा। समझ में आया? तो ये वाली चीज आपको याद रख, एनर्जी देखो टेम्परेचर बढ़ाने पे रेट कांस्टेंट घटेगा। कब घटेगा आज समझ में आया आपको? अरे बहुत खतरनाक चीज बता रहा हूं, इसके पहले तो आपने यही पढ़ा था ना, एक्सोथर्मिक है वो रिएक्शन कुछ भी हो, सुनना अच्छे से, वो एक्सोथर्मिक हो एंडोथर्मिक हो हमें नहीं पता, हमें इतना पता है कि अगर रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी निगेटिव है, अरे रिएक्शन की एक्टिवेशन एनर्जी निगेटिव है तो टेम्परेचर बढ़ाने पे रेट घटेगा। समझे? बोलो बच्चों, ये बात समझ में आई है आपको? एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन निगेटिव है sir, energy of activation negative का क्या मतलब हुआ? अरे सर डेल्टा एच निगेटिव है, और कौन से रिएक्शन के लिए डेल्टा एच निगेटिव होता है? सर एक्सोथर्मिक रिएक्शन के लिए डेल्टा एच निगेटिव होता है, यानी कि निगेटिव एक्सोथर्मिक रिएक्शन के लिए टेम्परेचर बढ़ाने पे रेट घटेगा। क्या आप ज्यादा क्लियर हुआ?
क्या आप ज्यादा क्लियर हुआ ये वाली चीज? लेकिन हाँ, एग्जाम में आपको यहाँ से क्वेश्चन आएँगे कि अगर एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन निगेटिव है तो टेम्परेचर बढ़ाया तो रेट घटेगा। चलो ये फर्स्ट केस था। तो अब इसका उल्टा बताओ। देखो मैं आपको अभी पूरा डिटेल में नहीं जा रहा, आप खुद बता दो। एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन अगर अभी मैंने बताया निगेटिव है तो टेम्परेचर बढ़ाने पे बच्चों, टेम्परेचर बढ़ाने पे आपका रेट क्या होगा बच्चों, घटेगा। तो आप बोल सकते हो सर अगर एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन पॉजिटिव है तो टेम्परेचर बढ़ाने पर, टेम्परेचर बढ़ाने पर बच्चों रेट क्या होना चाहिए? अब बताओ थोड़ा सा सोच के, अब रेट क्या होना चाहिए खुद ब खुद बताओ। सर रेट होना चाहिए इंक्रीज, उल्टा, इसका उल्टा। तो क्या आप सभी को ये वाली दो चीजें समझ में आई कि एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन निगेटिव होने पर क्या और एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन पॉजिटिव होने पर क्या रिजल्ट आएगा? बच्चों तीसरी बात, अगर एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन जीरो हो तो मजा तो तब आएगा ना सर। एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन अगर जीरो हो तो आप बोलोगे सर अगर E raise to power zero आ गया तो एनीथिंग रेज टू जीरो क्या आ जाएगा, anything raise to zero zero आ जाएगा। तो आप कितना भी टेम्परेचर बढ़ाओ, टेम्परेचर कितना भी बढ़ाओ, अरे एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन जीरो यानी कि कुछ हो ही नहीं सकता ना, तो आपका रेट कितना आ जाएगा? <coughs> सॉरी, रेट आपका आ जाएगा जीरो। बच्चों ये वाला टेबल याद करने की भी जरूरत नहीं, आप इसको एक बार समझ लो। किसी को कुछ डाउट इस वाले केस में मैसेज करो बच्चों, किसी को ये वाले एग्जाम्पल में कोई डाउट है सच बताना, ठीक है ना बच्चों? हाँ, अब ध्यान से सुनना। अभी तक मैंने देखो पूरा एक कंटेंट है, पूरा एक मतलब मैं बता रहा हूँ एक पॉइंट था आज का कि टेम्परेचर, टेम्परेचर और रेट का क्या इफेक्ट होता है एक दूसरे के साथ, टेम्परेचर वर्सेस रेट। और मैं बता रहा हूँ नीट का ये फेवरेट पार्ट है, यहाँ से क्वेश्चन आने के बहुत ज्यादा चांसेस होते हैं। या तो क्वेश्चन आएगा आपको एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन से, या तो दूसरा क्वेश्चन आएगा आपको बच्चों, अ, क्या कहाँ से आएगा रे, दूसरा क्वेश्चन अरेनियस के तीन इक्वेशन में से आएगा, और टेम्परेचर कोएफिशिएंट से क्वेश्चन आएगा बच्चों। और सबसे पहला क्वेश्चन कहाँ से आएगा बताओ मुझे, एक्सोथर्मिक और एंडोथर्मिक, वहाँ से तो चांसेस कम है। सबसे ज्यादा मैं बताता हूँ आखिरी वाला जो हमने पढ़ा ना एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन। अरे तुम बताओ ना, किसी ने अगर बोला एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन निगेटिव है और टेम्परेचर बढ़ाने पर रेट का क्या होगा, तो कोई बच्चा जिसने कुछ पढ़ा ही नहीं क्या तुक्का मारेगा रे वो? आप सोच सकते हो कोई तुक्का मार भी नहीं सकता ऐसे प्रॉब्लम में। तो इसीलिए जो चीज मैं पढ़ाना चाहता हूँ वो वहीं पे पढ़ाता हूँ। मतलब आप समझ रहे हो ना कि कोई जो चीज मैं बता रहा हूँ याद करो, उसको याद कर लिया करो। इस चीज में कंसेप्ट थी अच्छी खासी, तो मैंने बताया आपको कि अगर एनर्जी ऑफ क्या, एक minute sir, anything power zero असेल तर वैल्यू बस, हाँ वन आया तो भी आने देना फिर, one anything raise to zero one होता है ना, ठीक है, वन तो वन भाई। अरे देखो क्या पढ़ा था, K is equal to A into E raise to minus E A by R T. तो आपका ये जीरो था, ये वन आ जाएगी तो रेट इस पे डिपेंड ही नहीं करेगा ना, अगर चेंज नहीं हुआ तो रेट इस पे डिपेंड ही नहीं करेगा। वही बता रहा हूं ना मैं कि रेट किसी पे डिपेंड ही नहीं करता, आप करके देख लेना, ठीक है ना। समझ में आया अभी? एट the end तो वही बात आती है ना कि रेट चेंज नहीं होगा, अगर ई का कुछ चेंज नहीं हो रहा है, ई एज it is है, तो रेट भी चेंज नहीं होगा, तो वही बताना था मुझे, ठीक है ना। आप वो उतना करेक्शन कर लो, कोई बात नहीं। एनीथिंग रेज टू जीरो कितना होता है आपका, वन होता है, ठीक है ना, वो देख लेना आप, वन ही होता है, जीरो नहीं, ठीक है। तो आपका रेट में कोई, रेट में आपके कोई चेंज नहीं आएगा, बस उतना बताना था मुझे। समझ में आया बच्चों? अगर एनर्जी टेम्परेचर बढ़ाने की बात कर रहा हूं मैं, और यहीं से क्वेश्चन आएगा टेम्परेचर बढ़ाने पे एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन पॉजिटिव हो, निगेटिव हो, जीरो हो, तो रेट क्या होगा? सर इधर पॉजिटिव है, देखो मैं आपको एक याद करने का तरीका बता रहा हूँ, हाँ बता, हाँ बता दूंगा, don't worry, pseudo first order reaction हो जाएंगे हमारी, वो बहुत आसान पार्ट है, हाँ बहुत आसान पार्ट है, मैं ले लूंगा, ठीक है ना, हो जाएगा हमारा। देखो कोई नहीं, अभी नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर में एक दस पंद्रह मिनट का पार्ट है, ले लूंगा, कोई बात नहीं। देखो एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन बच्चों अगर पॉजिटिव है तो आप सोच लेना सर ये पॉजिटिव तो रेट क्या होगा, कम होगा, डिक्रीज होगा। समझ में आया सबको? अगर एनर्जी ऑफ एक्टिवेशन निगेटिव है तो रेट क्या होगा, बढ़ेगा यानी पॉजिटिव। समझ में आया? एक ऐसा अपोजिट साइन चेक कर लेना, ये जीरो है तो ये रेट चेंज नहीं आएगा। तो याद करने का तरीका भी बता दिया मैंने कि एनर्जी निगेटिव तो rate positive, energy of activation positive तो रेट घटेगा, डिक्रीज। चलो अब मुझे बताओ टेम्परेचर और रेट के बीच में जो भी रिलेशन थे हमने सब पढ़ लिए। अब देखो जो भी।